Hello friends, myself DrSushilaSaini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, practising in gynaecology since last 15 years. और आज हम बात करने जा रहे हैं फलों के राजा आम के बारे में। तो क्वेश्चन ये है कि आम खा सकते हैं क्या प्रेगनेंसी के अंदर? खा सकते हैं तो कितना खाना चाहिए और आम खाने से क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं और आम खाते समय हमें क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। तो इस video में हम आपके इन सारे सवालों के जवाब देने जा रहे हैं, तो बने रहिए हमारे साथ इस video में आखिर तक। तो सबसे पहले बात करते हैं फलों के राजा आम के बारे में कि आम में क्या-क्या न्यूट्रिशंस होते हैं। आ, एक पका हुआ जो आम होता है, जो पीले रंग का रसीला फल हमें दिखाई देता है, जो बहुत मीठा होता है, बहुत लुभाता है, बहुत मन करता है आम को खाने के लिए, तो उसके अंदर Vitamin A होता है, विटामिन C होता है, विटामिन बी होता है, ई होता है, के होता है। तो ये तो पांच तो विटामिन्स होते हैं। इसके अलावा कैल्शियम, फास्फोरस, Magnesium, ये सारे मिनरल्स होते हैं। और इसके अलावा उसमें डाइटरी फाइबर्स होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। और Vitamin A जो होता है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है क्योंकि आंखों की रोशनी ये बढ़ाता है, तो बच्चे के लिए और आपके लिए दोनों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा जो फोलिक एसिड होता है तो वो आपका बच्चे का दिमाग का डेवलपमेंट, सिर की हड्डी बनाने के लिए और स्पाइनल कॉर्ड के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। विटामिन C आपका एंटीऑक्सीडेंट होता है, विटामिन के आपको खून को पतला रखता है। मिनरल्स एंड विटामिन्स के साथ साथ ही, अ, आम के अंदर फाइबर्स भी काफ़ी ज़्यादा होता है। फाइबर के साथ इसके अंदर पानी होता है और शुगर भी होता है। तो जो आम को ग्लाइसीमिक इंडेक्स की अगर बात करते हैं तो, तो मीडियम होता है, यानी कि डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए अगर इसका सेफ्टी लेवल देखते हैं तो थोड़ा कम बीच में आता है, ना बहुत ज़्यादा रिस्की है ना बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए लिमिटेड मात्रा में इसका सेवन करने की सलाह दी जाती है। तो आम के जो न्यूट्रिशन है वो तो आपको पता चल गया। अब हम बात करेंगे कि इसको खाने से फ़ायदे क्या-क्या होने वाले हैं। तो अगर जब हम आम खाते हैं तो हमारे को, अ, इससे एक तो calories काफ़ी ज़्यादा मिलती हैं, हमारा पेट भर जाता है। इसके अलावा इसमें जो Vitamin A होता है वो हमारी आंखों की रोशनी बढ़ाता है, बच्चे को भी फ़ायदा करता है। इसके अलावा इसमें विटामिन C होता है जो इम्यूनिटी बढ़ाता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है और, अ, इन्फेक्शन को भी रोकता है। इसके अलावा विटामिन के होता है जो ब्लड सिंथेसिस में मदद करता है। विटामिन बी होता है जो कि अपने सेंट्रल नर्वस सिस्टम को यानी कि अपने, अ, तंत्रिकाओं को मजबूत करता है। और फाइबर्स होते हैं जो कॉन्स्टिपेशन को रोकते हैं और अपने को, अ, सेटाइटी इफेक्ट यानी पेट भरने की स-, अ, फीलिंग भी देते हैं। इसके अलावा आम के अंदर Magnesium होता है, तो Magnesium मसल क्रैम्प्स को काफ़ी हद तक कम कर देता है। और आम के अंदर जो मीठापन है वो मॉर्निंग सिकनेस को कम करता है क्योंकि ये टेस्टी होता है, खाने की इच्छा भी करती है। तो अगर मॉर्निंग सिकनेस है यानी कि बहुत ज़्यादा उल्टियाँ होती है तो आप, अ, मैंगो जूस ले सकती है, मैंगो शेक ले सकती हैं या सिंपल आम भी खा सकती हैं। और ये भ्रूण के डेवलपमेंट में भी काफ़ी मदद करता है क्योंकि इसमें फोलिक एसिड है जो कि उसके ओवरऑल विकास को बढ़ावा देता है। और मिनरल्स है, विटामिन है, आयरन है, कैल्शियम है, फॉस्फोरस है, तो बहुत सारी चीज़ें जो हमको ओवरऑल बेनिफिट देती हैं।
अब हमें ये चूज़ करना है कि मार्केट में बहुत तरीके के आम उपलब्ध हैं, हमें कौन से आम खाने चाहिए। तो सारी वैरायटी के आप आम खा सकती हैं, उसमें कोई मना ही नहीं है। बट जब भी आप आम खरीदने जाती हैं तो आम के ऊपर ये चेक करें कि इस तरीके की एक वाइट लेयर नहीं होनी चाहिए। अगर इस तरीके की वाइट लेयर आपको आम के ऊपर दिख रही है, दैट मीन्स कि वो केमिकल से यानी कि कृत्रिम रूप से आर्टिफिशियली पकाया हुआ आम है, क्योंकि उसके अंदर जो इथाइलिन ऑक्साइड गैस होती है वो बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होती है। तो हमेशा चेक करके लें कि नेचुरली पकाया हुआ आम होना चाहिए, और अगर इस तरीके की कोटिंग दिखती है तो अवॉइड करें और पूरा पका हुआ आम खाएं। और उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गला हुआ, सड़ा हुआ या ऐसे धब्बेदार आम नहीं होना चाहिए, साफ़ सुथरा अच्छा आम होना चाहिए। हमेशा आम को काट कर देखें कि अंदर किसी प्रकार के कीड़े वगैरह तो नहीं है। और जब भी आपको कोई कोटिंग या कुछ लगता है तो आप उसको अच्छे से वॉश करके फिर खाइए। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आएगा कि जो इथाइलिन ऑक्साइड है वो बच्चे को टॉक्सिक हो सकती है, बच्चे में जन्मजात खराबियाँ कर सकती है। तो इस तरीके की चीज़ों से हमें दूर रहना है। अगर आपको प्रेगनेंसी में डायबिटीज़ है तो बहुत ज़्यादा आम आपको नहीं खाना है, क्योंकि हमने बात की कि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स मीडियम लेवल पे आता है, जो कि ब्लड शुगर के लेवल को थोड़ा बढ़ाता है। तो इसे आप इन मॉडरेट अमाउंट में आप खा सकती हैं। अब आपको ये पूछना होगा कि हम कितना आम खा सकते हैं एक दिन के अंदर। तो आप एक दिन में एक छोटा आम खा सकती हैं, या आधा कप खा सकती हैं, या एक सौ ग्राम के आसपास का आप मैंगो खा सकती हैं। अब मैंगो किस तरीके से खा सकते हैं, आप उसे पूरा साबुत खा सकते हैं, फ्रूट्स उसको कट करके खा सकते हैं, उसका मैंगो शेक बना सकते हैं, मैंगो स्मूदी बन जाता है। इसके अलावा दही और छाछ में भी मैंगो मिलाया जा सकता है। इसके अलावा इसका डेजर्ट आप बना सकते हैं। तो बहुत सारे तरीके हैं मैंगो खाने के, तो आप आराम से एंजॉय कर सकती हैं। ये तो बात हुई पके हुए आम के बारे में, लेकिन अभी कच्चा आम तो बाकी रह गया। कच्चा कैरी खाने का प्रेगनेंसी में बहुत मन करता है, क्योंकि खट्टा होता है, बहुत सी लेडीज़ को खट्टा खाने का मन करता है। तो कच्ची कैरी या कच्ची इमली खाई जाती है। तो कैरी आप खा सकती हैं, लेकिन मॉडरेट अमाउंट में, और उसे भी वही साफ धो के खाना होता है। लिमिटेड अमाउंट में आप खा सकती हैं। और कैरी का अचार भी बनता है, और अचार खाने का भी बहुत ज़्यादा मन करता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मसाला होने के कारण कई बार एसिडिटी काफ़ी ज़्यादा कर देता है। तो हमारी सलाह आपको यही रहती है कि कैरी भी आप खाते हैं तो लिमिटेड अमाउंट में खाइए, जितना सा आपका मन करता है उतना सा आप खा लीजिए। और ऐसे ही अचार भी अगर आप खाती हैं तो थोड़ा खाइए, ताकि कि आपको एसिडिटी, जलन और किसी प्रकार की शिकायत ना हो। तो मैं समझती हूँ कि इस video में आम से संबंधित आपकी जानकारी पूरी हो गई होगी। फिर भी अगर कुछ छूट गया है, आपको लगता है कि कुछ और पूछना बाकी है, तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर पूछ सकती है। आपसे फिर मिलेंगे नए video में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।